एशिया कप खत्म होने के बाद भारती टीम को अस्ट्रेलिया खिला वर्ल्ड कप से ठीक पहले 22 सेप्टेंबर से तीन मैचों की ODI स्रिंखला खेलनी है और इस स्रिंखला के लिए भारती टीम की गोश्रा हो गई है और यहां पे कई सर्प्राइजिंग चेंजिच किये गए है तो पहले समझ लेते हैं कि ODI स्रिंखला को दो भागों में बाटा है भारती टीम ने भारती सेलेक्टरों ने पहले दो ODI के लिए बिल्कुल अलग टीम चुनी है यानि कि यहां पे सीनियर खिलारियों को आराम मिलता हुआ दिख रहा है यहां पे आपको विराट कोली खेलत करते हुए दिखेंगे रोहिसर्मा वापसी करते हुए दिखेंगे कुल्दीप की वापसी होगी जस्प्रीद बुमराह की वापसी होगी सुमन गिल की वापसी होगी तो यह सारे खिलारी आपको तीसरे ओडियाई में खेलते हुए दिखेंगे लेकिन जो सबसे अहम कड़ी इस जो इसक्वाइड आया है अस्टेलिया खिलाफ जो घोसित इसक्वाइड है उसमें दो महतफूर खिलाडियों को सामिल किया गया है वो खिलाडी है आर अस्वीन और वासिंग्टन सुंदर तो इन दोनों के चैन का बहुत हिमाइन है आपको भी पता होगा कि अक्षर पटे आश्या कप के दौरान चोटील हो गये थे जिसके बाद से अब इनका बैक अप भारती टीम तयार कर दिये कि उनकी इंजरी कितनी सीरियस है ये पता नहीं है जिसकारण पहले दो ओडियाई में अक्षर पटेल को नहीं चुना गया है तीसरे ओडियाई में सबजेक्ट टू इस फिटनेस उनको इंक्लूड तो किया गया है लेकिन अभी भी भारती टीम बिसी सी आई ये कंफर्म नहीं है कि कब तक अक्षर पटेल रिकबर कर पाएंगे तो अक्षर पटेल का जो इंजरी है वो cause of concern है जिसकारण आर अस्विन को as a backup आल राउंडर स्पिन आल कप्तान और विकेट कीपर होंगे आप समझ सकते हैं विराट कोली और रोही सरमाज यहाँ पर नहीं खेल ले हैं जिस वज़े से केल राहूल को कप्तानी दी गई है रविन्जडेजा वाइस कप्तान होंगे रुतुराज गैकवार्ट सुबमन गिल स्रेयस सैयर सुरिकुमा तो यह जो खिलाडी है 15 सदसी जो टीम है यह पहले दो डियाई के लिए खेलेगी यहाँ पर रुतुराज गैकवार्ट तिलक वर्मा को भारती टीम टेस्ट कर रही है कि अगर खुदानक हास्ता स्रेयस सैयर पूरी तरीके से ना फिट हो पाएं तो उनके जिगाप के तौर पर वो वर्ल्ल कप में सामिल कर ले जिसका रएड़ यह खिलाडियों के पास गेम टाइम रहना बहुत ही आवश्चक है अगर हम बात करें तीसरे ODI के लिए जो भारती टीम है वहाँ पर रोईस सर्मा और केल रोईस सर्मा और विराट कोली वापसी करते हुए दिख रहे है रोईस सर्मा कप्तान, हार्दिक पांडिया वाइस कप्तान, सुम्मन गिल, विराट कोली, स्रेय सायर, सुर्य कुमार यादव, केल राहुल, इशान किशन, रविंद्र जडेजा, सार्दूल ठाकूर, अक्षर पतेल, सब्जेक टू फिटनेस टेस्ट, अगर अक्षर पतेल फिटनेस पास करते हैं, तभी ये तीसरे ODI में इंक्लूड होंगे, नहीं पास करते हैं, तो फिर फासिंग्टन सुंदर, कुल्दी, प्यादव, आरस्विन, जस्प्रीद, बुम्रा, मुहमद समी, मुहमद सिराज, मतलब ये 17 सदस्ती टीम है, इसमें आरस्विन और वार् वल्लकप के दोरान, जिस वज़ा से यहां पर आरस्विन को वो दो, टीनो मैचों में मौका देते हुए, नजार आ रहे हैं, तो इस स्कौाइट के बहुत ही माइने है, जो अक्षर पटेल का साइद इंजरी है, वो सीरियस समझ में आ रही है, बी सी सी आई को, हाला कि वो सुंदर है, असुन में से किसी एक खिलाडी को देख सकते हैं, आप चुना जा सकता है, वहीं अगर हम बात करें स्रेयस आयर की, तो वहां पर जो भारती टीम के सेलेक्टर हैं, आजीत अगर कर, उन्होंने बताया है कि स्रेयस आयर के फिटनेस पर उन्हें बहुत ही कॉन्फ और क्या ये टीम में, वर्ल्ल कप के टीम में बड़े बतलाव होने के संकेत भी देते हैं, आकि नहीं, तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही, आप सभी अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वास्त रहें, मस्त रहें, जैहिंद, जैभारत, अगर ये व चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें